जय गोश की ये गुंज, भार्तिय सेनाओं और सुरक्षा बलके पराक्रम का ये उद्गोश, ये अईतिहासिक धर्ती और दिपावली का ये पवित्र त्योहाद, ये अधुत संयोग है, ये अधुत मिलाप है, संतोस और आनन से भर देने वारा ये पल मेरे लिए भी, आपके लिए भी, और देश वाच्यों के लिए भी, दिवाली में नया प्रकाश पहुँचाएगा, ऐसा मेरा विश्वाच है, मैं आप सभी को, सभी देश वाच्यों को, सीमा पर से, आखरी गाउं से, जिसे मैं आप पहला गाउं कहता हूँ, वहां तैनात, हमारे सुरक्षा बलके साथियों के साथ, जब दिवावली मना रहा हूँ, तो सभी देश वाच्यों को दिवावली की, ये बदाई भी, बहुत स्पेशल हो जाती है, देश वाच्यों को मेरी बहुत बदाई, दिवावली की शुब कामना है, मेरे परिवार जनो मैं अभी काफी उंचाई पर लेप्चा तक होकर आया कहा जाता है कि परवब वही होता है जहां परिवार होता है परवब के दिन अपने परिवार से दूर सीमा पर तैनात रहना ये अपने आप में कर्टव्य निष्ठा की पराकास्टा है परिवार की आप हर किसी को आती है लेकिन आपके चहरों पर इस कोने में भी उदासी नजर नहीं आ रही है आपके उत्सा में कमी का नामों निषान नहीं है उत्सा से भरे हुए है उर्जा से भरे हुए है क्योंकि आप जानते हैं कि 140 करोड देश वाच्चों का ये बड़ा परिवार भी आपका अपना ही है और देश एसलिए आपता कृतग्य है रणी है इसलिए दिपावली पर हर घर में एक दिया आपकी सलामती के लिए भी जलता है इसलिए हर पूजा में एक प्रार्खना आप जैसे बीरों के लिए भी होती है मैं भी हर बार दिवाली पर सेना के अपने सुरक्षाबलों के जमानों के बीच इसी एक भावना को लेकर के चला जाता हूँ कहां भी गया है अवद तहां जहां राम निवासु यानि जहां राम है वहीं है ज़त्या है मेरे लिए जहां मेरी भारतिय सेना है जहां मेरे देश के सुरक्षाबल के जबान तैनात है वो स्थान किसी से किसी भी मंदिर से कम नहीं है जहां आप है वहीं मेरा त्योहार है और यह काम शाइद 30-35 साल से भी जादा सबय हो गया होगा मैंने कोई दिवाली ऐसी नहीं है जो आप सब के बीच जाकर के नम बनाई हो 30-35 साल हो गया है जब PM नहीं था CM नहीं था तब भी एक घर्व से भरे भारत के संतान के नाते मैं दिवाली पर किसी नहीं किसी बॉर्डर पर जरूर जाता था आप लोगों के साथ मिठाईयों का दौर तब भी चलता था और मैं इसका खाना भी खाता था और इस जगह का नाम भी तो सुगर पॉइंट है आपके साथ थोड़ी सी मिठाई का कर मेरी दिवाली भी और मदूर हो गई है मेरे परिवार जनों इस धर्ती ने इतिहास के पन्नों में पराक्रम की साई से अपनी ख्याती खुद लिखी है आपने यहां की भीरता की परिपाटी को अटल, अमर, अक्षुन बनाया है आपने साबित किया है आसन्य मुर्ट्यू के सीने पर आसन्य मुर्ट्यू के सीने पर जो सिहनाद करते हैं मर जाता है काल स्वयम पर वे वीर नहीं मरते हैं हमारे जवानों के पास हमेशा इस वीर बसुंद्रा की विरासत रही है सीने में वो आग रही है जिसने हमेशा पराक्रम के प्रतिमान गड़े है प्राणों को हथली पर लेकर हमेशा हमारे जवान सबसे आगे चले हमारे जवानों ने हमेशा साबित किया है कि सीमा पर वो देश की सबसे ससक्त दिवार है मेरे बीर साथियों भारत की सेना और सुरक्षा बलों का राष्ट निर्मान में निरंतर योगदान रहा है आजावी के तुरंत बार इतने सारे युद्धों का मुकाबला करने वाले हमारे जाबाज हर मुश्किल में देश का दिल जितने वाले हमारे योध्धा चुनोतियों के जब्डे से जीत को छिन कर लाने वाले हमारे वीर बेटे बेटियों भुकंप जैसी आपदाओं में हर चुनोति से टकराने वाले जबान सुनामी जैसे हालातों में समंदर से लड़कर जिन्दगियां बचाने वाले जाबाज अंतर राष्टिय शांती मिशन में भारत का वैश्विक कद बढ़ाने वाली से नाएं और सुरक्षबल ऐसा कौन सा संकट है जिसका समाधान हमारे वीरों ने नहीं दिया है ऐसा कौन सा ख्षेत्र है जहां उन्होंने देश का सम्मान नहीं बढ़ाया है इसी साल मैंने उनाइटेड नेशन में युएन में पीस कीपर्स के लिए मेमोरियल हॉल का प्रफ्ताव भी रखा था और जिसे सर्वस सम्मति से पारिद किया गया ये हमारी सेनाओं के सैनिकों के बलिदान को अंतर राष्टियस कर पर मिलां बहुत बड़ा सम्मान है ये बैश्विक शान्ति के लिए उनके योगदान को अमर बनाएगा साथियों संकट के समय में हमारी सेना और स्वरक्षाबल देवदूत बनकर न केवल भारतियों को बल्कि विदेशी नाजिकों को भी निकाल कर लाते हैं मुझे याद है जब सुडान से भारत बाचियों को निकालना था तो कितने सारे खत्रे थे लेकिन भारत के जाबाजों ने अपना मिशन कोई नुक्षान हुए बिना काम्याभी के साथ पूरा किया तुर्किये लोग के लोग याद भी आत तरते हैं कि ये जब वहां भयंकर भुकम पाया तो किस तरह हमारे सुरक्षाबलों ने अपने जीवन की परवाण ना करते हुए वहां दूसरों का जीवन बचाया दुनिया में कहीं पर भी भारतिया अगर संकट में है तो भारतिये सेनाएं हमारे सुरक्षाबल उन्हें बचाने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं भारत की सेनाएं और सुरक्षाबल संग्राम से लेकर सेवा तर्थ हर स्वरूप में सबसे आगे रहते हैं और इसलिए हमें गर्व हैं हमारी सेनाओं पर हमें गर्व हैं हमारे सुरक्षाबलों पर हमें गर्व हैं हमारे जमानों पर हमें गर्व हैं आप सभी पर मेरे परिवार जनो आज दुनिया में जिस तरह के हालात है उसमें भारत से अपेक्षाहें लगांतार बढ़ रही है ऐसे एहम समय में ये बहुत जरूरी है कि भारत की सिमाए सुरक्षित रहें देश में शान्ती का बातावन बना रहें और इसमें आपकी बहुत बड़ी भूमी का है भारत तब तक सुरक्षित है जब तक इसकी सीमाओं पर हिमाले की तरह अटल और अडीग ये मेरे जावाँच साथी खड़े आपकी सेवा के कानण ही भारत भूमी सुरक्षित है और सम्रुद्द के अए मार्ग पर प्रसस्त भी है पिछली दिवाली से इस दिवाली का जो कालखंड रहा है जो एक साम गया है वो विशेश तोर पर भारत के लिए अभूत पुर्व उपलब्द्दियों से भरा हुआ है अम्रित काल का एक वर्ष भारत की सुरक्षा और सम्रुद्दी का प्रफीक वर्ष बना है बीटे एक वर्ष में भारत ने चंद्रमा पर वहां अपना यान उतारा जहां कोई देश पहुँच नहीं पाया था इसके कुछ दिन बाद ही भारत ने आदित्य आल वन की भी सफल लॉंचिंग की हमने गगनियान से जुड़ा एक अस्टेंट महतोन परिक्षन भी सफलता से पूरा किया इसी एक साल में भारत का पहला सफदेशी एरकाप करियर आइनेस विकान नव से ना में शामील हुआ इसी एक साल में भारत ने तुमकुरों में एशिया की सबसे बड़ी हेलिकोप्टर सेक्टरी की शुडवात थी इसी एक साल में बॉर्डर इलाकों के विकांस के लिए वाइबरेंट विलेच प्रग्रम का शुबारब हुआ आपने देखा कि खेल की दुनिया में भी भारत ने अपना पर्चम लहराया है सेना और सुरक्षा वलके कितने ही जमानों ने भी मेडल जीत कर लोगों का दिल जीत लिया है बीटे एक साल में एशन और प्यारा गेंज में हमारे खेलाडियों ने मेडल की सेंचिरी बढ़ाई अंडर 19 क्रिकेट वलकप में हमारी महिला खेलाडियों ने विस्वकप जीता है 40 वर्थो भारत ने आयोसी की बैटर का सपल आयोजन किया है साथयों पिछली दिवाली से दिवाली तक का कालखंद भारतीय लोगसंría बाषत्र और भारत की वैश्वकप जिम्प आयोस's नहिएř इस एक साल में भारत ने संसति नई इमारत में प्रवेश्च किया संसर्थी नहीं इमारत में पहले सत्र में ही नारी शक्ति बंदन अधिनियम पारित हुआ इसी एक साल में दिल्ली में G20 का सबलता मायोजल हुआ हमने नियु दिल्ली डेक्लेरेशन और ग्लोबल बाइफिलर एलाइंस जैसे महतुपन समझोते किये इसी कालखन में भारत रियल टाइम पेमेंट के मामले में दुनिया का सबसे सक्षी जाली देश बना इसी कालखन में भारत का एक्पोर्ट 400 बिलियन डालर को पार कर गया इसी समय में ग्लोबल डी जी डी पी में भारत ने पांच रस्तान हासिर किया इसी समय में हम 5G user base के मामले में यूरोप से भी आगे निकल गए साथ क्यों बीता एक साल राष्ट निर्मार का महत्वपुन राष्ट बना है महत्वपुन वर्ष बना है इस साल देश के इंफ्रासेक्टर डेवलप्मेंट में हमने कई उप्लब्द्य हाशिल किया है अब भारत का उपहर मिला भारत के 34 नए रूट पर बंदे भारत ट्रेन रप्तार भरने लगी है हमने इंडिया मिडल इस जूरोप एकोनोमिक परिडॉर का स्री गनेश किया दिल्ली में दो वर्ड क्लास कन्वेंशन सेंटर यशो भुमी और भारत मंडपम का उद्गाटन हुआ क्यू एस वर्ड रैंकिंग में भारत एच्ट्रा के सब चैथिक विश्में विश्में वाला देश बन गया है इसी दोरां कचके धोर्डो सीमा वर्ती गाउं रेकिस्तान का गाउं छोटा सा गाउं धोर्डो उस गाउं को सहीं पर राश्ट से बेश टूरिजम विलेज का एवर्ड मिला है हमारे शांति निकेतन और होई साला मंदीर युनेस्को की बल्ड हेरिटेज लीस्ट में शामिल हुए साथियो जब तक आप सीमाओं पर सजग खड़े हैं देश बहतर बविश्च के लिए जी जान से जुटा हुआ है आज अगर भारत अपनी पूरी ताकत से विकास की अनंत उचाइयों को चू रहा है तो उसका अवस्रे आपके सामर्फ़ को आपके संकलपों को और आपके बलिदानों को भी जाता है मेरे परिबार जनो भारत ने सद्यों के संगर्षों को जेला है सुन्ने से संभावनाव का स्रुजन किया है 21 सदी कहा भारत अब आत्म निर्भर भारत के रास्ते पर कदम बढ़ा चुका है अब संकल्प भी हमारे होंगे अब संकल्प भी हमारे होंगे संसाधन भी हमारे होंगे अब होसले भी हमारे होंगे हथियार भी हमारे होंगे दम भी हमारा होगा और कदम भी हमारे होंगे हर स्वास में विश्वास भी अपार होगा खिलाडी हमारा खेल भी हमारा जय विजय और अजय है प्रन हमारा उंचे परवत हो, या रेगिस्तान, समंदर अपार, या मैदान विशाल, गगन में लहराता ये, तिरंगा सदा हमारा अम्रित काल की इस बेला में, वक्त भी हमारा होगा, सपने सिर्फ सपने नहीं होंगे, सिद्धी की एक गासा लिखेंगे परवत से भी उपर संकल्प होगा, पराक्रम ही विकल्प होगा, गती और गरिमा का जड़ में सम्मार होगा, प्रचंद सफलताओं के साथ, भारत का हर तरफ जैगान रहेगा क्योंकि अपने बल विक्रम से जो संग्राम समर लड़ते हैं, सामर्त हाथ में रखने वाले भाग्य स्वयम घड़ते हैं भारती सेनाओं और सुरक्षा बलों का सामर्त लगातार बढ़ रहा है डिफेंस सेक्टर में भारत तेजी से एक बड़े ग्लोबल प्लेयर के रुपए उभर रहा है एक समय था जब हम अपनी छोटी छोटी जरूरतों के लिए दूसरों पर निर्वर होते थे लेकिन आज हम अपने साथ साथ अपने मित्र देशों की रक्षा जरूरतों को भी पूरा करने की तरब बढ़ रहे हैं जब मैं 2016 में इसी क्षेतर में दिवाली मनाने आया था सबसे लेकर आज तक भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट आठ गुना से ज़्यादा बढ़ चुका है एक लाख करोर रुप्य से ज़्यादा का डिफेंस प्रोड़क्शन आज देश में हो रहा है और ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है साथ क्यों हम जल्द ही ऐसे मुकाम पर खड़े होंगे जहां हमें जरुद के समाएं दूसरे देशों की और नहीं देखना होगा इससे हमारी सेनाओं का हमारे सुरुच्शाबलों का मनोबल बढ़ा है हमारी सेनाओं की सुरुच्शाबलों की ताकत बढ़ी है हाई टेक्स टेक्नोलोजी का इंटरिगेशन हो या सीडियेस जैसी जरुरी व्यवस्ता भारत की सेना अब लगातार धीरे धीरे आधुनिकता की तरफ आगे बढ़ रही हाँ टेक्नोलोजी के इस बढ़ते प्रसार के बीश मैं आपको ये भी कहूंगा कि हमें टेक्नोलोजी के इस्तिमाग में मानिविय सुझबुझ को हमेशा सर्वो पर ही रखना है हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि टेक्नोलोजी कभी मानिविय संव्यदनाव पर हावी ना हो साथियों आज स्वदेशी संसाधन और टॉप लाथ बॉर्डर इंफ्रासेक्टर भी हमारी ताकत बन रहे हैं और मुझे खुची है कि इसमें नारी शक्ति भी बड़ी भूमिका निभा रही है बीके वर्षों में इंजियन आर्मी में पांसो से ज़्यादा महिला आफिसर्स को पर्मनेंट कमिशन दिया गया है आज महिला पाइलर्ट रफाइल जैसे फाइटर फ्लेइन उड़ा रही है वार्शिप पर भी पहली बांग विमेन आफिसर्स की तैनाती हो रही है ससक्त समर्थ और संसाधन संपन्द भार्टिय सेनाएं दुनिया में आधुलिकता के नए प्रतिमान स्थापित करेगी साथ्यों सरकार आपकी जरुवतों का भी आपके परिवार का भी पूरा ध्यान रख रही है हमारे सहिनिकों के लिए अब ऐसी डिसिज बनी है जो अमानिवियत आपमान को भी सहन कर सकती है आज देश में ऐसे ड्राउंस बन रहे हैं जो जवानों की शक्ती भी बनेंगे और उनका जीवन भी बचाएंगे बन रैंक बन पेंशन और रोपी कित से तादवी अब तक नब्वे हजार करोड रुपे दीज है तुके साथियों देश जानता है कि आपका हर कदम इतिहास की दिशान निर्धारित करता है आप जैसे बीरों के लिए ही कहा गया है सुर्मा नहीं बिचलित होते सुर्मा नहीं बिचलित होते चन एक नहीं दीरज खोते चन एक नहीं दीरज खोते विग्नों को गने लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं मुझे भी स्वास है आप इसी तरह माभार की ये सेवा करते रहेंगे आपके सहयोग से राष्ट विकास की नीत नई उचाईयों को छूता रहेगा हम मिलकर बेज की हर संकल्प को पूरा करेंगे इसी कांटा के साथ एक बार फिर आप सभी को दिपावली की बहुत बहुत शुपना की कांटा है बंदे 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 भारत माता की दिपावली की बहुत बहुत शुपना है आपको बंदे的 बंदे बंदे़